Hello fellas and welcome to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बहुत बढ़िया एकदम पांच हैक लेके आए हैं आप लोगों के लिए। तो एंड तक देखना, एंड वाला हैक आपको बहुत पसंद आएगा, देखना उस वाले घर में है भाई। अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कर देना, ठीक है। तो पहला जो है वो एक जिम है, मतलब क्या कह सकते हैं, डंबल एक टाइप का, तो होममेड जिम है। तो उसकी सामग्री ये है, सब कुछ आप देख सकते हैं। इस वीडियो को मतलब वीडियो को पॉज करके आप देख लेना ये सब कुछ क्या है। ये पिस्टन, सॉरी मैंने डबल टाइम ले लिया, ठीक है। और ये भी डबल, ठीक है, इतना ही चाहिए हमें, ठीक है। तो सबसे पहले देखो इधर एक मुँह करके, सॉरी ऐसा नहीं भाई साहब, इधर मुँह करके, ठीक है, एक ब्लॉक का बीच में गैप छोड़ के ऐसे, फिर ये पिस्टन लगा देने का है हमें इसके ऊपर ऐसे देखो, और एक हाँ ऐसे नीचे मुँह करके एक, और इसी को ज्वाइन कर दीजिए, ये मतलब ऐसे दो, फिर इस बीच में का हटा के इन दोनों मतलब ये तो दोनों पिस्टन है उसमें कॉबलस्टोन वॉल लगा के इसमें एक्टिवेट कर दो। फिर से उसे हटा के उसके नीचे दो ब्लॉक रख के फिर से एक्टिवेट कर दो, तो फिर वो ऐसे नीचे आना चाहिए। फिर ये करने के बाद इसे हटा दीजिए और इसे भी हटा दीजिए, फिर ये कुछ ऐसा दिखेगा। फिर इसके बाद इसके बीच में एक और पिस्टन रख दीजिए और एंड रॉड लीजिए। अब एंड रॉड इधर रख के एक इधर मुँह करके फिर इसे हटा दो, और इधर एक और एक तीन पिस्टन मतलब तीन ब्लॉक इधर एक कर दो और ये आखिरी वाला हटा दो, मतलब जो पहले वाला लगाया था उसे हटा दीजिए। फिर इस स्टिकी पिस्टन सॉरी पिस्टन को एक्टिवेट कर दीजिए, तीनों भी तीनों भी पिस्टन। फिर ये हो जाने के बाद ये पिस्टन का काम हो गया, अब उसे हटा दीजिए। फिर इसे ब्लैक कंक्रीट इस वाली साइड से और इस वाली साइड से लगा दीजिए। फिर ये हो गया, देखो अब ये कुछ ऐसा दिख रहा है। तो अब हमें इधर बेड बनाना है, तो बेड बनाने के लिए बहुत आसान है। उसके लिए हमें चाहिए स्टेयर्स। तो स्टेयर्स को हमें उल्टा रखना है, उल्टा रखना है भाई, ऐसे नहीं, ऐसे भी नहीं भाई, लगता है, हाँ देखो ऐसे उल्टा रखना है, ठीक है। तो इस आखिरी वाले को हटा दीजिए, फिर इसे ज्वाइन कीजिए, ऐसे नहीं ऐसे ज्वाइन कीजिए, और एक और, सॉरी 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 इधर एक, हाँ, और ये जो आखिरी वाला है इसे हटा दीजिए, ये जो दिख रहा है इसे हटा दीजिए। तो फिर ये हो गया हमारा बेड। तो फिर इधर दो रेड कारपेट और एक वाइट लगा दीजिए। तो फिर ये हो गया आपका होममेड जिम तैयार। तो कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। इसका आप यूज़ नहीं कर सकते, पर ये घर में अगर जिम टाइप आपको कुछ दिखाना है तो उसके लिए बहुत अच्छा दिखेगा। अगर आपको ये पसंद है तो एक लाइक कीजिए। तो चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे हैक की ओर, सेकंड हैक की ओर बढ़ते हैं। तो सेकंड हैक है ऑटोमेटिक लाइट, मतलब कि रात होगी तो वैसे हमारे मतलब लाइट अपने आप चालू हो जाएगी और सुबह होगी तो लाइट अपने आप बंद हो जाएगी। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं, बस सिक्स ब्लॉक ऊपर मतलब ये चाहिए वुड या फिर जो भी आपको ब्लॉक पसंद है वो बस सिक्स ब्लॉक ऊपर चाहिए। और ये बाकी की सामग्री कुछ कॉट स्टेयर्स, ये रेड ब्लॉक, एक स्टिकी पिस्टन, और इसकी कोई ज़रूरत नहीं है पर स्टिल ले लिया हमने।
क्योंकि अभी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए चलते इस हैक की ओर। बहुत आसान, बहुत ईजी और बहुत मतलब सुंदर दिखाने के लिए बहुत अच्छा है आपके घर को। तो अभी आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले नीचे यहाँ पे चारों मतलब कोने में कॉट स्टेयर लगा दीजिए कुछ ऐसे, ताकि हमारा सॉरी ये हमारा बेस हो गया। बेस मतलब कि ऐसा अच्छा दिखना चाहिए जैसे पोल लैंप जैसा कुछ तो। तो फिर इसके बाद दो ब्लैक सॉरी दो ब्लॉक का गैप छोड़ के इसे हटा दीजिए। इधर एक रेडस्टोन ब्लॉक रख दीजिए, हो गया। तो अब इसे हटा दीजिए और इसके ऊपर एक और लगा के इसे हटा दीजिए। तो फिर इसके ऊपर एक उल्टा सा स्टिकी पिस्टन लगा दो नीचे मुँह करके कुछ ऐसे, ठीक है। तो फिर सबसे ऊपर वाला ब्लॉक हटा दीजिए। इस ब्लॉक को हटाने के बाद इधर डे लाइट सेंसर लगा दीजिए, तो फिर ये ब्लॉक एक्टिवेट हो जाएगा। देख सकते हैं आप, ये ब्लॉक एक्टिवेट हो गया। तो फिर जैसे एक्टिवेट हो जाएगा तो आपको इस रे, रे, इधर मतलब क्या कहते हैं उस रेडस्टोन ब्लॉक के उधर नहीं रखना है वो लैंप, तो आपको रखना है इधर, सॉरी इधर भी नहीं, इधर रखना है, क्योंकि जब रात होगी तो ये डे लाइट सेंसर ऑफ होगा और रेडस्टोन ब्लॉक ऊपर आएगा तो लाइट एक्टिवेट हो जाएगी। तो फिर इधर एक और इधर एक लगा दीजिए ऐसे, तो फिर ये हो गया। तो फिर मतलब पुरानी हो, अभी आपको डिज़ाइन भी करने है। देखो ऐसे उल्टा लगा दीजिए ताकि वो अच्छा दिखे और भी। देखो ऐसे उल्टा लगा देने के बाद इधर बीच में भी ऐसे, हाँ अब देखो कितना बढ़िया दिख रहा है। तो ये हो गया कंप्लीट। सॉरी इधर एक रह गया, हाँ ये रेड स्टोन भी मतलब ये कर दीजिए ताकि दिखाई ना दे, अच्छा भी तो दिखना चाहिए भाई। तो फिर ये हो गया कंप्लीट। अभी मैं आपको रात करके दिखाता हूँ कि ये कैसे चमकता है, ठीक है। तो फिर मैं नाइट पे जाता हूँ, देखो तो देखो अब जैसे ये नाइट होगी तो रेडस्टोन ऊपर जाएगा और ये लाइट चालू हो जाएगी। अभी तक रात नहीं हुई, थोड़ा सा दिन है, वो पूरी काफ़ी ज़्यादा रात होने के बाद ये हो जाता है। तो आप देख सकते हैं जैसे रात हुई वो एक्टिवेट हो गया अपने आप ही। तो फिर अभी आपको दिखाता हूँ, जैसे सुबह होगी तो देख सकते डे, तो फिर ये अपने आप बंद हो जाएगा, देखा। और अगर जैसी रात होगी तो देखो अपने आप चालू हो जाएगा। तो अगर अगर यह हैक हैक आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना भाई, देखो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना क्योंकि मैं ऐसे बढ़िया हैक लाता रहूँगा। तो अब चलते हैं तीसरे हैक की ओर। वो तो बहुत बढ़िया है भाई, मतलब क्या बताओ, आपके फार्म को इतना एकदम बेहतर बना देगा, एकदम ओरिजिनल फार्म जैसा। तो आपका अभी चलते हैं थर्ड हैक की ओर, बढ़ते हैं अपने थर्ड हैक की ओर। तो थर्ड हैक बहुत अच्छा है, वो आपको आपके फार्म में मतलब फार्म को अच्छा दिखाना है तो उसमें भी काम आएगा। और इसके साथ मैंने कॉम्बो हैक भी बनाया है इसके साथ, मतलब वो काउंट नहीं किया पर आपको बस हेल्प करने के लिए मैंने वो किया है। तो इस हैक का नाम है स्केयर क्रो, आप इधर पढ़ सकते हैं। तो इसकी सारी सामग्री इसके अंदर है। हमें एक फेंस चाहिए, फेंस तीन ही काफ़ी होंगे, हे बॉल एक, एक पंपकिन उस पर फेस बना हुआ जो स्ट्रिंग चार, और एक ब्राउन कारपेट, ब्राउन कारपेट हाँ, का एक चार चाहिए, एक ब्राउन वूल, और ये मतलब एक्स्ट्रा हैक के लिए मैंने आपको मतलब दिखाने के लिए क्या है तो उसके लिए है वो लिली पैड। तो आपके लिए एक हैक है मेरे पास, तो क्या आप ये हैक कंप्लीट कर सकते हो। देखो इधर जो लिखा है वो हैक बस कंप्लीट कर दीजिए और मुझे कमेंट में लिख दीजिए I have completed the hack. तो चलते हैं अब। तो देखो अभी हमारा फार्म है, आपको ऊपर से दिखाता हूँ। देखो ये हमारा फार्म है। तो इसमें एक बहुत अच्छा मतलब डिज़ाइनिंग करने के लिए देख सकते हैं। सबसे पहले एक फेंस लेने का, एक ही बार लगा देने का, एक बार एक फेंस। अगर आप चाहे तो इसे डबल हाइट पे बना सकते हैं, आपकी मर्जी, पर एक बार ही लगा दीजिए, मतलब मैं कह रहा हूँ। फिर इसके ऊपर हे, हे बेल एक, और इसके पम्पकिन, मतलब जिस पे फेस बना है वो पम्पकिन। और फिर इसके साइड में कुछ ऐसे स्ट्रिंग लगा दीजिए, देखो ऐसे ऊपर मतलब फेस के पास स्ट्रिंग, ताकि हमारा वो ब-, कारपेट जो है उस पर ऊपर रह सके। देखो तो फिर अब इसके ऊपर इधर कारपेट लगा दीजिए, ऐसे ऐसे, इधर और इधर, और इसके ऊपर एक ब्राउन वूल। तो फिर जैसे ये हो जाए तो फिर फेंस लेने का और इसके साइड में देखो यहाँ पे और यहाँ पे लगा देने का। तो कैसा लगा आपको स्केयर क्रो? अगर ये पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना भाई। तो भाई देखो स्केयर क्रो भाई साहब भी आपसे कुछ कहना चाहते हैं तो उनकी विनती भी सुन लीजिए आप, मतलब क्या कह रहे हैं वो।
Hello guys, please subscribe my friend's channel and like the video for me and share it with your friends.
तो अगर आपको इनकी बात मतलब पूरी करनी है तो इन्होंने जैसा कहा वैसा कर दीजिए। तो मतलब आपका बोनस हैक दिखाता हूँ इसी हैक में। तो बोनस हैक ये है कि देखो आप ऐसे फार्म बनाते हो, बीच में जो वाटर होता है, तो जो वाटर होता है तो उसकी वजह से आप मतलब इसके ऊपर से जाना पड़ता है, तो ये ख़राब हो जाता है और पानी के अंदर बहुत टाइम लगता है इसे जब मारते मारते। तो इसके लिए आप मतलब एक लिली पैड ले सकते हैं, एक नहीं मतलब लिली पैड लेके ऐसे रख दो, देखो तो ये पानी के ऊपर चलेगा, आपको निकालने में मतलब ये निकालने भी आसानी होगी, इसको भी पानी जाएगा। आप मतलब ये भी रख सकते हैं, कारपेट भी रख सकते हैं ऐसे, देखो ऐसे कारपेट भी रख सकते हैं, इसके ऊपर से आप चल सकते हैं, मतलब जैसा भी आपको चाहे वैसा, मतलब आपको पसंद आए वैसा। या तो लिली पैड रख दीजिए ऐसे, मेरे हिसाब से तो लिली पैड से अच्छा दिखता है मतलब बीच में। अरे अरे क्या प्रॉब्लम है, देखो ऐसे कितना ज़्यादा बढ़िया दिख रहा है। आप चल भी सकते हैं आसानी से, पानी में जाने की कोई ज़रूरत नहीं। ऐसे अगर आपके पास लिली पैड मतलब ला नहीं सकते तो ये कारपेट तो है ही आपके पास, उससे आप ट्राई कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारा थर्ड हैक भी खत्म हो गया। तो अब चलते हैं फोर्थ हैक की ओर, वो भी बहुत अच्छा है, वो एक ट्रैप है, आप रैबिट पिग्स को पकड़ने के लिए ट्रैप है। तो चलिए चलते हैं थर्ड हैक की, फोर्थ हैक की ओर।
तो चलते हैं फोर्थ हैक की ओर। तो इसका ट्रैप आप नाम देख सकते हैं, ट्रैप फॉर रैबिट। और मैं पिग डालना भूल गया तो ठीक है कोई बात नहीं। तो इसके लिए एक हो ये ट्रैप डोर कौन से भी लगेगा और प्रेशर प्लेट भी जो चाहिए वो, और हाँ गाजर ही चाहिए आपको क्योंकि पिग्स और रैबिट सिर्फ गाजर की ओर अट्रैक्ट होते हैं। बोन मिल में आपको बताने के लिए कर सकता आपको मतलब बढ़ाने जल्दी से दिखाने के लिए। और वुड और ये मतलब स्लैब भी चाहिए और ये पिग और ये मतलब इसके लिए मैं आपको बताने के लिए बता रहा हूँ, ये स्पॉन कर रहा हूँ। तो सबसे पहले रुको एक मिनट, यहाँ से आलतू फालतू चीज़ें हटाने दो, ठीक है। अरे भाई तुम भी ना, देखो भाई बोन मिल से क्या हो गया, ये कितना बड़ा हो गया, घास बढ़ गई, ठीक है, वो सब कुछ जान दो, ठीक है। तो फिर फोर बाय मतलब चार इसका देखो, एक दो तीन चार, देखो ऐसे ये कर देने का, इसमें गाजर लगा देने के, और फिर इधर प्रेशर प्लेट हटबे।
वे ऐसे प्रेशर प्लेट लगा दीजिए चार। देखो ऐसे प्रेशर प्लेट लगा देने के बाद ये ट्रैप डोर, अरे ट्रैप डोर ऊपर की ओर खोलनी चाहिए, देखो ऐसे, हाँ ऐसे खोलनी चाहिए। तो ऐसे ट्रैप डोर लगा दीजिए, देखो ऐसे, अब अच्छा लग रहा है। तो इसे और ऐसे, तो ये हो गया, मतलब ये नहीं पूरा नहीं हुआ है। तो ये हो जाने के बाद दो ब्लॉक ब्लॉक से ऊपर लेने का, चारों चार कोनों में ऐसे कर देने का, दो दो ब्लॉक से ऊपर, और फिर इधर स्लैब लगा दीजिए, इधर नहीं इसके ऊपर इधर ऐसे। और फिर जैसे स्लैब लगा दो तो आप डिज़ाइन के लिए देखो यहाँ पे ऐसे लगा दो, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, अच्छा दिखना चाहिए अगर आपकी इच्छा है तो। तो फिर अभी मैं इन कैरेट्स को बड़ा करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कैरेट्स बड़े हो गए। तो फिर अभी मैं देखो रैबिट को स्पॉन करता हूँ यहाँ पे, तो देखो अभी रैबिट स्पॉन हो गए। तो आप देख सकते हो बाहर नहीं निकल सकते, जैसे वो प्रेशर प्लेट के पास आएंगे तो वो ट्रैप डोर खड़े हो जाएंगे, तो उनको बाहर निकलने को नहीं आप देख सकते हैं, देखो जब मेरे हाथ में गाजर है तो इधर आएंगे तो जैसे ही खड़े होंगे देखो वो बाहर नहीं निकल सकते अब कैसे भी। देखो इस वाले साइड में भी, और उन्हें खाने के लिए वो गाजर है, और पिक्स के लिए भी सेम ही है, पिक्स भी देखो अब इधर स्पॉन कर दिए, तो ये क्या अब इधर से बाहर नहीं निकल सकते कैसे भी। देखो सिर्फ इनकी मुंडी बाहर निकलेगी पर वो नहीं बाहर निकलेंगे। आप चाहे तो इसे बहुत बड़ा बना सकते हैं, आपकी मर्जी। तो देख सकते हैं, तो ये एक ट्रैप है मतलब खरगोश को ऐसे रखने के लिए। तो अगर आपको ये पसंद आया तो कुछ नहीं, मतलब बहुत मैंने लाइक की भीख मांग ली, अगर आपको पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है। तो अब चलते हैं फिफ्थ हैक की ओर।
फिफ्थ हैक, और मैं बता रहा हूँ ये हैक आपको मतलब क्या बताऊँ इतना पसंद आएगा भाई, क्या बताऊँ, मतलब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने से रहेंगे नहीं। देखो तो फिर आ, हम एक क्लॉक बनाने वाले हैं। क्लॉक मतलब आ, मतलब ऐसे वैसे क्लॉक नहीं जो बजती भी है टाइम टाइम से। देखो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो ये सारी चीज़ें हमें चाहिए। मैंने जो मतलब इधर जो है वो दो लाइन में, तो आप देख सकते हैं इसका नाम क्या है, क्लॉक विथ बेल। आप पढ़ सकते हो कि नहीं पता नहीं, देखो मतलब देख सकता है कि नहीं, पढ़ सकते हो आप, मुझे मालूम है। तो फिर चलते हैं। तो समझ लीजिए आपका एक घर है, छोटा सा एक घर है। देखो यहाँ पे डायमंड कार्मर, ये स्मोकर, ब्लास्टर और ये छोटी सी लाइब्रेरी, इधर एक ट्रैप डोर है जिसमें आलतू फालतू की चीज़ें हैं, और एक बेड है आपका, और एक चेस्ट है उसके पास। तो आपको एक क्लॉक भी तो चाहिए ना टाइम देखने के लिए। तो बहुत आसान और बहुत ईजी क्लॉक बताने वाला हूँ मैं आपको, बहुत सिंपल है। देखो सबसे पहले इधर एक स्लैब, फिर इसके ऊपर इधर एक ऑब्जर्वर, देखो ऐसे नीचे होनी चाहिए, उसकी जो रेड लाइट है वो ऐसे नीचे होनी चाहिए, आप देख सकते हो ऐसे नीचे होनी चाहिए। और फिर और फिर और क्या रह गया, देखो तो फिर इधर एक ऐसा का ट्रैप डोर और इधर एक ट्रैप डोर और सेम इधर ऊपर भी ऐसे ट्रैप डोर और इस वाली साइड को भी, किधर गया वो ट्रैप डोर, हाँ ये गलत लग गया सॉरी, ऐसे। और इधर एक आइटम फ्रेम, उसमें एक क्लॉक और इसके साइड में ऐसे, अरे यार ठीक है, ऐसे ट्रैप डोर इधर और इधर, ऐसा नहीं भाई, ऐसे देख सकते हैं। और इसके इधर डे लाइट सेंसर, पता नहीं बैठेगा कि नहीं, जाने दो हम इसे हटा देते हैं ऊपर का, ठीक है। तो इधर एक डे लाइट सेंसर, आपको मतलब चाहिए तो आप थोड़ी हाइट बना के इसे कर सकते हैं, मैंने छोड़ा नहीं इसलिए ऐसा हो गया। तो फिर अब रहेगा हमारा मेन चीज़ ये बेल। तो फिर ये बेल टाइम टाइम से बजेगी, आपको दे दिखाता हूँ, अभी डे करके दिखाता हूँ। फिर जैसे मैं डे करूँगा टाइम, तो देख सकते हैं वो बेल भी बजी और ये ट्रैप डोर भी हिले, पर पता नहीं ऐसा क्यों होता है। ये ट्रैप डोर हर बार को हमें सीधा करने पड़ते हैं, और आप चाहे तो नहीं भी कर सकते, ऐसा कुछ नहीं, पर ये अच्छा दिखता है। देखो अब जैसे ही नाइट कर दूंगा, देखो अभी भी बजा, वो हर एक कुछ टाइम में बजता है। तो देखो अभी बजा, तो फिर आप देख सकते हैं बजता है, पर कुछ मतलब ऐसे टाइम बाद है, देखो अभी भी बजा, ये कुछ ऐसे टाइम लिमिट है उसकी, पता नहीं क्या है, पर एक पाँच दस पाँच दस मिनट में से बजता है वो। तो आज के पाँच हैक्स बस यही थे। होप का मतलब मैं ये करता हूँ कि आपको ये पाँचों के पाँचों पसंद आएंगे, और मुझे कमेंट में बताना कि आपको सबसे ज़्यादा कौन सा पसंद आया, ये पहले वाला ये जिम, या दूसरे वाला ये डे लाइट सेंसर, सॉरी मतलब, अ, क्या कह सकते हैं आप, लाइट ऑटोमेटिक लाइट, या ये स्केयर करो भाई साहब।
मुझे पता है आप कहेंगे कि मैं सबसे अच्छा था।
या फिर ये ट्रैप इन लोगों का पिक्स और रैबिट का, या फिर ये हमारा ऑटोमेटिक क्लॉक बेल। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही गाइस। तो अगर आपको ये पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं आप सबसे अगले एपिसोड में। तो अंटिल देयर गुड बाय।